शान्ताकारं भुजगशेनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वधारं गगन सद्रीशं मेख वर्णं शुभागं लक्ष्मिकांतं कमलनेनं योगी भिध्यान गम्यं वन्दे विश्णूं भवभैहरं सर्वलोके कनाथं राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं आबंधों संस्कार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज पुर्णिमा के दिन मैं आपके लिए लिकराई हूँ सत्नरायन भगवान की कथा बंधों आज सत्नरायन की कथा सुनने मात्र से भगवान शिसक्त नरायन की आपड अटू प्रिपा होगी बंधों शिसक्त नरायन स्वामी का जो व्रत करते हैं भगवान शिसक्त नरायन स्वामी उनकी जोलियां खुशियों से भर देते हैं उनके सभी काम बनते चले जाते है उनके घर में कभी भी अन्धन की कमी नहीं रहती जो म्नुष्य भी हर पुर्णिमा के दिन सक्ठ नरायन भगवान की व्रत को करते हैं और कथा को सुनते हैं बंधों यदि आप किसी कारण से सत नरायन का व्रत नहीं कर पाते तो कम से कम शी सत नरायन भगवान की कथा को अवश्य सुनें बंधों पूरन विश्वास सची निष्ठा के साथ शी सत नरायन भगवान की कथा को सुनें बंधो यदि आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले हो सके बंधो वीडियो को पूरी सुनें सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जय शिस्त्त नरायन भगवान की अवश्य लिखें बोलो सत्त नरायन भगवान की जय हो बंधो सत्त नरायन व्रत करने वाला मनुश्य पूर्णिमा के दिन साइकाल की समय शिनार आदी से निवरित होकर पूजा स्थान पर आसन लगा कर बैठे और शीगनेश, गोरी, वरुन, विश्नु आदी सभी देवताओं का ध्यान करके पूजन करें संकल्प करें कि मैं शिसत नरायन स्वामी का पूजन वाकथा श्रवन स्दैव करूँगा पुष्प हात में लेकर शिसत नरायन का ध्यान करें यद्यो पवीद पुष्प नवेद्य आदी से युक्त होकर स्तुति करें हे भगवान मैंने शद्धा पुर्वक फल जल आदि सब समगरी आपके अरपन की है इसे स्विकार कीजिए मेरी विपताओं से रक्षा कीजिए मैं आपको बारंबार प्रणाम करता हूँ इसके बार शिसत नरायन भगवान की कथा पढ़ें या फिर श्रवन करें शिसत नरायन भगवान की कथा आरम पहला अध्याएक एक समय नेमी शर्नेतित में शोनक आदी 88,000 रिश्यों ने शिस्सूची से पुछा है प्रभू इस कल्यूग में वेद विद्या रहित मनुष्यों को प्रभू भक्ति किस प्रकार मिलेगी इसका उधार कैसे होगा हे मुनिशेष कोई ऐसा तप कहे जिसमे थोड़े समय में पुन निप्राप्त हो और मन वांचित फल भी विले वेह कथा सुनने की हमारी प्रभल इच्चा है सरव शास्त ग्याता की सूची बोले हे वैशनवों में पुझ आप सब ने प्राणियों के हित की बात पूछी है अब मैं उस शेष्ट व्रत को आप लोगों से कहूँगा जिस व्रत को नारत जी ने शीलक्ष्मी नारायन भगवान से पूछा और शीलक्ष्मी पती ने मुनिशेष्ट नारत जी से कहा यह कथा अध्यान से सुनू एक समय योगी राज नारत जी दूसरों के हित की इच्छा से अनेक लोकों में घूमते हुए मृत्यू लोग में पहुंचे यहां अनेक योनियों में जन्में हुए प्रायस सभी मुनिश्चों को अपने कर्मों द्वारा अनेकों दुखों से पीडित द वाले देवों के इश नारायन का जिनके हाथों में शंक चक्र गदा और पदम थे वर माला पहने हुए थे देख कर स्तुदी करने लगी यह भगवान आप अत्यां शक्ति से संपन है मन वानी भी आपको नहीं पासकती यदि आपका आदी मद्य अंत नहीं है निर्गुन विष्टी के कारण भगतों के दुखों को नश्ट करने वाले हो आपको नमस्कार है नारद जी से इस प्रकार की स्तुति संकर विष्णु भगवान बोले है मुनी आपके मन में क्या है आपका किस काम के लिए आगमन हुआ निस संकोच कहो तब नारद मुनी बोले मुनुष्यों के सब्दुख थोड़े से ही प्रितन से कैसे दूर हो सकते हैं शी भगवान जी बोले नारद मुनुष्यों की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी बात पूची है जिस काम के करने से मुनुष्य मोह से छूट जाता है वह मैं कहता हूं सुनों बहुत बिदान करके मुझ्य तुरंथ ही यहां सुक भोग कर मन्ने पर मुख्ष को प्राप्त होता है शी जी भगवान के वचन सुनकर नारद मुनी बोले उस फ्रत का फल क्या है क्या विधान है किस ने यह ऑवरत किया है किस दिन यह नहाथ करना चाहिए यह भग्वान मुझस से कहो भगवान बोले दुख शोक आदी को दूर करने वाला यह व्रत सब स्थानों पर विजय प्राप्त करने वाला है भक्ति और शद्धा के साथ किसी भी दिन मनुश्य शिसत नरायन की शाम के समय ब्रहामनों और बंधों के साथ धरम परायन होकर पूजा करे भक्ति भाव से नवित्य केले का फल घी दूद और गेहूं का चूरन सवाया लेवे गेहूं के अभाव में साथी का चूरन शक्कर अत्वा गुडले भक्ति भाव से भगवान को अर्पन करे बंधों बांधों सहित ब्रहामनों को भोजन कराए पस्चात स्वैम भोजन करे राप्त्री में नरित्य गीत आदी का अयोजन कर शिसत नरायन भगवान का स्मरण करता हुआ समय वैतीत करे इस तरहें ब्रत करने पर नुष्य की इच्छा निष्चे पूरी होती है विशेश कर कली काल में नित्य लोग पर यही मोक्ष का सरल उपाए है इधी शिसत नरायन बत्कठा का प् राम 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 हरे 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 क्रेश्न हरे क्रेश्न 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 हरे हरे दूसरा अध्याई सूर्जी बोले हे रिश्यों जिसने पहले समय में स्वरत को किया है उसका इतिहास कहता हूँ ध्यान से सुनो सुंदर काशीपुरी नगरी में एक अत्यान निर्धन ब्राहमन रहता था मैं भूख और प्यास से बेचैन हो पित्वी पर घूंता था ब्राहमनों से प्रेम करने वाले शी भगवान ने ब्राहमन को दुखी देखकर बुड़े ब्रहामन का रूप धारन कर उसके पास जा आदर के साथ पूछा हे विप्र तुम नित्य ही दुखी होकर पित्वी पर क्यों घोंते हो हे शेष ब्रहामन यह सब मुझसे कहो मैं सुनना चाहता हूँ ब्रहामन बोला मैं निधन ब्रहामन हूँ बिक्षा के लिए पित्वी पर फिता हूँ हे भगवान यदि आप इससे चुटकारे का उपाय जानते हो तो क्रिपा कर गो हो ब्रहामन बोला श्री सत्नरायन भगवान मनवांचित फल देने वाले हैं इसलिए हे ब्रहामन तो उनका पूजन कर जिसके करने से मनिश्य सब दुखों से मुक्त होता है ब्रहामन को ब्रत का सारा विधान बतला कर बुड़े ब्रहामन का रूप धारन करने वाले शिसक्त नरायन भगवान अंतरध्यान हो गई जिस ब्रत को ब्रिद ब्रहामन ने बतलाया है मैं उसको करूँगा यहये निष्चे करने पर उस वृत ब्राह्मन ने बतलाया यह निष्चे करने पर उस वृत ब्राह्मन को राध में नीन नहीं आई वह स्वेरे उठकर शैसनरायन भगवान के वरत का निष्टेगर बिक्षा के लिए चल दिया उस दिन उसको भिक्षा में बहुत धन मिला जिससे बंधू बान्वों के साथ उसने फिर्सत नरायन का व्रत किया उसके करने से वहविप्र सब दुखों से छूट कर अनेक प्रकार की संपत्यां से युक्त हुआ उस समय से वहविप्र हर मास व्रत करने लगा इस तरहें सत नरायन भगवान के व्रत को जो मनुश्य भी करेगा वह सब पापों से छूट कर मौक्ष को प्राप्थ होगा आगे जो पित्वी पर सत नरायन भगवान का व्रत करेगा वह मनुश्य सब दुखों से छूट जाएगा इस तरहें नाराज जीसे, नारायन का कहाुआ ये वरत मैंने तूम से कहा हे विप्रों, अब मैं और क्या कहूँ रिशी बोले, हे मुनिश्वर, संसार में इस विप्र से सुनकर किस किस ने इस वरत को किया? हम सब सुनना चाहते हैं इसके लिए हमारी मन मिश्रद्धा है सूची बोले है मुन्यों जिस जिस ने इस प्रत को किया वह सब सुनूं एक समय यहें वृत जहामन धन और एश्वरे के अनुसार बंधू बांधों के साथ प्रत करने को तयार हुआ उसी समय एक लकड़ी बेचने वाला बुड़ा आदमी आया और बहाल लकड़ियों को रख कर विप्र के मकान में गया प्यास से दुखी लकड़ारा उनको व्रत करते दे कर विप्र को नमस्कार कर कहने लगा आप यहें किस का पूजन कर रहे हैं इस व्रत को करने से क्या फल मिलता है कृपा कर के मुझे भी बताओ ब्रहामन ने कहा सब मनो कामनाओ को पूरा करने वाला यह हैं शिषक नरायन भगवान का व्रत है इनकी कृपा से मेरे यहां धन धने आदे के विड़ी हुई है विप्रसे स्वरत के बारे में जानकर लकड़हारा बहुत प्रसन हुआ भगवान का चर्णामरितले भोजन करने के बाद अपने घर को गया लकड़हारे ने अपने मन में इस प्रकास संकल्प किया कि आज ग्राम में लकड़ियां बेचने से जो भी धन मिलेगा उसी से मैं शिर्षत नरायन देव का उत्तमरत करूँगा यह मन में विचार कर वह बुड़हा आदमी लकड़ियां अपने सिर पर रख कर जिस नगर में धनवान लोग रहते थे ऐसे सुन्दर नगर में किया उस रोज वहां उसे उन लकड़ियों का दाम पहले दिनों से चोगना मिला तब वह बुड़हा लकड़हारा दाम ले अती प्रसन होकर पके केले की फली, शक्कर, घी, दुग्द, दही और केहुं का चूरन इत्यादे शक्क नरायन भगवान के व्रत की कुल समग्रियों को लेकर अपने घर गया फिर उसने अपने भाईयों को बुला कर विधी के साथ भगवान जी का पूजल और व्रत किया उस व्रत के प्रभाव से वह बुड़हा लकड़हारा, धन पुत्र आदि से युग्दुआ और संसार के सुक भोग कर बैकूंट को चला गया इती श्री सक्नरायन भगवान कथा का विध्य अध्याय संपूर्णम ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 क्रेश्न हरे क्रेश्न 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 हरे हरे तीसरा अध्याई सूच जी बोले हे शेष्ट मुर्यों अब आगे की कथा कहता हूँ सुनो पहले समय में उलका मुखनाम का एक गुद्धिमान रादा था वह सत्य वक्ता और जी तेंद्रिय था प्रती दिन देव थानों पर जाता गरीबों को धन देकर उनके कष्ट दूर करता था उसकी पतने कमल के समान मुखवाली सती साथ भी थी भद्रशीला नदी के तर्ट पर उन दोनों ने सिसत नरायन भगवान का व्रत किया उस समय वहाँ एक साधू बेश्याया उसके पास वेपार के लिए बहुत सधन था वहनाव को किनारे पर ठहरा कर राजा के पास आया राजा को व्रत करते देख कर विने के साथ कुछने लगा है राजन भक्ति युक्चिस से यह आप क्या कर रहे हैं मेरे सुनने की इच्छा है तो आप मुझे पताए राजा बोला है साधू अपने बांध्मों के साथ पुत्र आदि की प्राप्ति के लिए एक महाशक्तिमान सत्य नरायन भगवान का व्रत वापूजन किया जा रहा है राजा से सब विधान सुन वेपान से निव्रित हो वेह आनंद के साथ धर गया साधू ने अपनी पत्नी से संतान देने वाले उस प्रत का समाचार सुनाया और कहा जब मेरे संतान होगी तब मैं इस प्रत को करूँगा साधू ने ऐसे वजन अपनी पत्नी लिलावती से कहे एक दिन उसकी पत्नी लिलावती पती के साथ अनंदित हो संसारिक धरम में परवृत होकर शिसत नरायन भगवान की क्रिपा से गरबती हो गई दस्वे महीने में उसके एक सुंदर कन्या का जनम हुआ दिनों दिन वे इस तरह बढ़ने लगी जैसे शुकल पक्ष का चन्रमा बढ़ता है कन्या का नाम कलावती रखा गया तब लिलावती ने मीठे वचनों में अपने पती से कहा जो आपने संकल्प किया था भगवान का ब्रत करूँगा अब आप उसे कर लिए साधू बोला प्रिये कन्या के विवाहा पर करूँगा इस प्रकार अपनी पत्नी को अश्वासन दे वेह नगर को गया कलावती पित्र ग्रह में व्रिधी को प्राप्थ हो गई साधू ने जब नगर में सक्षियों के साथ अपनी पुत्री को देखा तो तुरंधी दूद को भुला कर कहा पुत्री के वास्ते कोई सुयोग्य वद देख कर लाओ साधू की अग्या पाकर दूद कंचन नगर पहुँचा और वहाँ पर खोजगर देख भाल करके लड़की के लिए सुयोग्य मनित पुत्र को ले आया उस सुयोग्य लड़के को देख कर साधू ने अपने बंधू बांध्यों सहित प्रसन चितो अपनी पुत्री का विवाँ उसके साथ कर दिया किन्तु दुर्भाक्य से विवाँ के समय भी उस व्रत को करना भूल गया तब शी भगवान प्रोधित हो गए और शाप दिया कि तुम्हें दारुन दुख प्राक्त होगा अपने कारे में कुशल साधू बनिया जा माता सहित नावों को लेकर विवाँर करने के लिए समुद्र के समीप सित रतन सारपुर नगर में गया और वहां दोनों ससुजमाई चंद्र केतू राजा के उस नगर में विपार करने लगी एक दिन भगवान सत्नरायन की माया से प्रेरिद कोई चोर राजा का धन चुरा कर भागा जा रहा था किन्तु राजा के दूतों को आता देकर चोर ने घबरा कर भागते हुए राजा के धन को वही नाम में चुप चाप रख दिया जहां वो ससुजमाई ठहरे हुए थी चोर भाग गए जब दूतों ने उस सादू वेश्य के पास राजा के धन को रखा देखा तो दोनों को बांद कर ले गए और प्रसंता से दोड़ते हुए राजा के समीब क्या कर बोले यह दो जोर हम पकड कर लाई हैं देखकर आग्या दे तब राजा की आग्या से उनको कठिन का रावास में डाल दिया गया और उनका धन छीन लिया सत नरायन भगवान के श्राप द्वारा उनकी पत्नी भी घर पर बहुत दुखी हुई घर पर जो धन रखा था चोर चुरा कर ले गए शारीरिक वा मांसिक पीड़ा भूख प्यास से अती दुखित हो अन की चिंता में कलावती एक ब्राहमन के घर गई वहां उसने सत नराय की बोली है माता मैंने एक ब्राहमन के घर शिस्ट नरायन भगवान का व्रत देखा कन्या के वचन सुनकर लीलावती भगवान के पूजन की तैयारी करने लगी लीलावती ने परिवार और बंधो सहिद शिस्ट नरायन भगवान का पूजन किया वर मांगा कि मेरे पती और दमाद शिग्र घर आ जाएं साथ ही प्रात्ना की कि हम सब का अपराज छमा करो सत नरायन भगवान उस प्रस्य संतुष्ट हो गए और राजा चंद्रकेतु को स्वपन में दर्शन देकर कहा है राजन दोनों वैश्चियों को प्रात्य ही छोड़ दो और उनका सब्धन जो त कि दोनों वनिक पुत्रों को कैद से मुक्त कर सभा में बुलाया दोनों ने आते ही राजा को नमस्कार किया राजा मीठे वचनों से बोला हे महानु भावों भावी वश ऐसा कठिन दुख प्राप्ट हुआ अब तुमें कोई भय नहीं ऐसा कह कर राजा ने उनको नए नए वस्त अपूशन पहनाए उनका कितना धन लिया था उससे दूना धन देकर आदर से विदा किया दोनों वैशे अपने घर को चल दिये इतीशी सत नरायन व्रत कठा का तृत्य अध्यायत संपूरन ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे चोथा अध्याए सूच जी बोले वेश्ये ने मंगला चार करके यात्रा अरंब की और अपने नगर को चला उनके थोड़ी दूर निकलने पर दंडी वेश्धारी शिसक नरायन भगवान ने उन से पूछा हे साधू तीरी नाव में क्या है अभिमाने वनिक हस्ता हुआ बोला है दंडी आप क्यों पूछते हो क्या धन लेने की इच्छा है मेरी नाव में तो बेल और पत्ते भरे हैं वेश्धे का कठोर वचन सुनकर भगवान ने कहा तुम्हारा वचन सत्ते हो दंडी ऐसा कहकर वहां से दूर चले गए कुछ दूर जाकर समुद्र के किनारे बैड़ गए दंडी के जाने पर वेश्धे ने नित्ते क्रिया करने के बार नाव को उची उठी देखकर अचंब अधे उनकी शरण में चलना चाहिए तभी हमारी मनो कामना पूरी होगी दामात के वचन सुन वेह दंडी के पास पहुचा और अत्यान भक्ति भाव से नमस्कार करके बोला मैंने जो आप से असत्ते वचन कहे थे उनको छमा करू ऐसा कहकर महान शोकातुर हो रोने लगा प्रम्मा आधि भी आपके रूप को नहीं जानते तब मैं अज्यानिक कैसे जान सकता हूं आप प्रसन होई मैं समर्थ्या के अनुसार आपकी पूजा करूंगा मेरी रख्षा करो पहले के समान नोका में धन भरतो उन्सके भक्ति भाव बचन सुनकर प्रसन हो उनकी जब अपने नगर के निकट पहुंचा तब दूद को घर भेजा दूद ने साधू के घर जा उसकी इस्त्री को नमस्कार कर कहा साधू अपने दामास सही इस नगर के समीप आ गए लीलावती और कलावती उस समय भगवान का पूजन कर रही थी ऐसा वचन सुन साधू की इस परशाद छोड़कर पती के पास चली गई परशाद की अवग्या के कारण सत्य देव रुष्ट हो गए उसके पती को नाव सहित पानी मेड़बो दिया कलावती अपने पती को ना देखकर रोती हुई जमीन पर गिर गई इस तरहें नोका को डूबा हुआ और कन्या को रोत सादू दुखित हो बोला है प्रभू मुझे या मेरे परिवास से जो भूल हुई है उसे शमा करो उसके दीन वचन सुनकर सत्य देव प्रसन हो गए और आकाश वानी हुई है सादू तेरी कन्या मेरे परशाद को छोड़कर आई है इसलिए इसका पती अद्रिश्य हुए है यदि वह घर जाकर परशाद खाकर लोटे तो उसे पती अवश्य मिलेगा ऐसी आकाश वानी सुनकर कलावती ने घर पहुँचकर परशाद खाया फिर आकर पती के दर्शन की इसके बाद सादू ने बंदू बान्धों सही सत्ते देव का विधी पुर्वक पूजन किया इस राम राम हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे पांच्वा अध्याई सूर्जी बोले है रिष्यों मैं और भी कदा सुनाता हूं सुनो प्रजा पालन में लीन तुंग भज नाम का एक राजा था उसने भी भगवान का परशाद त्याकर बहुत दुख पाया एक समय वन में जाकर वन ने पश्ण को मारकर बढ़ के व्रिष्ण के नीचे आया वहां उसने ग्वालों को भक्ति भाव से बांध्वों सहिद शिष् वहां उसने अपना सब कुछ नश्ट पाया तो जान गया कि ऐसा भगवान ने किया है तब वहविश्वास कर गवालों के पास दोबारा गया और विधी पुर्वक पूझन कर परशाद खाया सब नरायन देव की क्रिपा से सब कुछ पहले जैसा हो गया फिर दिर्गकाल तक सुख भोक कर मरने पर ज़रग लोग को गया जो मुश्य इस परंदुलब रत को करेगा या कथा को सुनेगा भगवान की क्रिपा से उसे धन धाने की प्राप्ति होगी ने धन धनी बंदी बंदन से मुक्त होकर निर्भाई हो जाता है संतान हीनों को संतान की प्राप्ति होत जिन्हों ने पहले इस व्रत को किया अब उनके दूसरे जनम की कथा सुनों ब्रिद शतानन ब्रहमन ने सुदार्मा का जनम लेकर मोक्ष पाया उलका मुख नाम का राजा दश्रत होकर बैकुंड को प्राप्त हुआ साधु नाम के वैष्ये ने मोरधवज बनकर अपने पुत्र को आरे से चीर कर मोक्ष को प्राप्त किया महाराज तुंधवज ने स्वयम भू होकर भगवान में भक्तियुक्त करम कर मोक्ष को प्राप्त किया इती शी सत नरायन वर्द कथा का पंचम अध्याय संपूर्णम ओम हरे राम हरे राम राम हरे हरे entrepreneurs ऐत्याय तो जो तो सिवेसले MEO हरे वे स्वेर सब्स दोर्प सद्तिती शेखालकोंगå आख्रीउसे घिड़िए और कि बड़े खिश्न ह्रेगको पॉड़िए नोग। राम राम हरे हरे, हरे क्रिष्न, हरे क्रिष्न, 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 हरे हरे, ओम हरे राम, हरे राम, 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 हरे, हरे, हरे क्रिष्न, हरे क्रिष्न, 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 हरे हरे, ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिश्न हरे क्रिश्न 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 हरे हरे ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिश्न हरे क्रिश्न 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 हरे हरे O'm Hare Rama Hare, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Hare Hare ओम हरे राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिशन pouco हरे राम हरेon अन्या चुछ क्रेश्न ऐसकी का हरे हरे ना राम हरे बाराम रो Miraaaa Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Om Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare Om Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare Om Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare Om Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare Om Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare Om Hare Rama, Hare Hare, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare राधे राधे, जैश्री क्रिश्ना, बंधू, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए, तो इसे लाइक करें, और शेयर भी जरूर करें, धन्यवाद